सभी दीदी को मेरा प्रणाम प्रणाम दीदी आप सब कैसी है? हम सब अच्छे है दीदी क्या आप सभी को मीना याद है? हाँ दीदी वही मीना जिसने अपना प्रशव अस्पताल में करवाय था और जिसने जन के तुरंत बाद अपने बच्चे को अपना पीला गाड़ा दूद भी पिलाया था और जिसने छे माह तक अपने बच्चे को सिर्फ और सिर्फ अपना ही दूद पिलाया था बाहर का एक बून पानी भी नहीं दिया था वा दीदी, आप लोगों को तो सभी बातें बहुत अच्छे से याद हैं। आईए, अब हम लोग गुडवन्ती दीदी, जो मीना की सास भी हैं से जानते हैं कि छे माह पूरा होने पर, क्या मीना ने अपनी बच्ची को अपने दूद के अलावा भी कुछ खिलाया? हाँ दीदी, जैसे की आपने समझाया था मीना ने छे माह पूरा होते ही, हुश्बू को अपने दूद के साथ साथ पूरा काहार भी खिलाना शुरू कर दिया। पूरा काहार? वो क्या होता है दीदी? बच्चे का छे माह पूरा होते ही, माह के दूद के साथ साथ उपर से खिलाये जाने वाले भोजन को पूरा काहार कहा जाता है। लेकिन छोटे बच्चे को पूरा काहार क्यों? उनका पेट तो माह के दूद से ही भढ़ जाता है, क्योंकि छे माह तक बच्चे के वृद्ध विकास के लिए जरूरी सभी पोशन मा के दूद से पूरा हो जाता है। परंतो छे से बारा माह तक के बच्चों के लिए मा का दूद उसकी पोशन की आवश्यक्ता को आधी मात्रा में ही पूरा कर पाता है। इसलिए जब बच्चा छे मा का हो जाए तो मा के दूद के साथ साथ पूरक आहार भी शुरू कर देना चाहिए। वा दीदी तब तो मेरा मुन्ना भी पांच मा का होने जा रहा है। मैं भी खिलाऊंगी पूरक आहार। बिलकुल नहीं दीदी पूरक आहार छे मा पूरा होने पर ही शुरू करना चाहिए। समय से पहले पूरक आहार देने से बच्चों को बार-बार दस्थ हो सकता है और बीमार होने की समभावना भी बढ़ जाती है। समय से पूरक आहार शुरू करने से बच्चे का शारिरिक और मालसिक विकाव सही रहता है और आगे चल कर बच्चा तंदुरुस्त और पढ़ाई लिखाई में भी तेज रहता है बीबी, अब आप हमें ये बताएं कि पूरक आहार कैसा होना चाहिए छे माह के बाद बच्चों को मसला हुआ अत्वा नरम खाना खिलाना चाहिए ना कि बहुत पतला खाना बच्चे का भोजन इतना गाढ़ा होना चाहिए कि वो आसानी से चम्मच में थेहर सके लेकिन दिदी, छोटे बच्चे को कितना खाना खिलाना चाहिए? ये भी बताएं. जरूर, जब बच्चा छे से आठ माह का हो, तो उसे कम से कम दिन में दो बार पाव भर की कटोरी से आधी-ाधी कटोरी खाना खिलाना चाहिए. जब बच्चा नौ से ग्यारा माह का हो, तो उसे दिन में कम से कम तीन बार आधी-ाधी कटोरी खाना खिलाना चाहिए. जब बच्चा बारा से तेईस माह का हो, तो दिन में कम से कम तीन बार पूरी कटोरी भर कर खाना खिलाना चाहिए. और हाँ दिदी, एक बात जरूर ध्यान रखें कि पूरक आहार के साथ साथ कम से कम दो वर्ष तक मा का दूद पिलाना जारी रखना चाहिए बच्चों के खाने में हमें क्या-क्या शामिल करना चाहिए दिदी? बच्चों के रोज के खाने में इन साथ में से कम से कम चार खाद्य समूहों को जरूर शामिल करना चाहिए पहला समूह अनास एवं कंदमूल जैसे चावल, केहूं, ज्वार, बाजरा, मक्का, आलू दूसरा समूह सभी प्रकार के दाल, मेवे एवं फलियां जैसे की अरहर, मूंग, मसूर, राजमा, मूंग, फली, सोयाबीन, सेम, बादाम तीसरा समूह मास और मचली, चौथा, अंडा, पाच्वा, दूद और दूद से बनी चीजें जैसे की दही, पनीर, गी, खोवा छठा, हरी पत्तेदार साख सब्जियां और लाल पीले फल सब्जियां जैसे आम, पपीता, गाजर, तर्बूज, कोडा, टमाटर और सात्वा, अन्य सभी मौसमी फलेवं सब्जियां इन सभी समूह में से कम से कम चार समूह का खाना बच्चों को जरूर खिलाना चाहिए पर दीदी, रोज कम से कम चार समूह का खाना कैसे खिलाएंगे, क्या बच्चा उतना खा पाएगा बहुत आसान है दीदी, जैसे चावल, डाल, कोई मौसमी सबजी, जैसे बीन्स, या गाजर, या साग मिलाकर आप खिचुड़ी बना सकती है और उपर से थोड़ा घी या तेल मिला दीजिए, हो गये लचार समू, और आप दूद, आटा, केला, गुड़ और घी मिलाकर भी बच्चों के लिए मीठी पूरी बना सकती है वा दीदी, ये तो बहुत आसान है, ये तो बहुत आसानी से बना कर हम अपने बच्चों को खिला सकते हैं अच्छा दीदी, बच्चों को पूरा काहार खिलाते समय, और कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए? बच्चों का खाना पकाने और खिलाने से पहले, मा को अपना हाथ साबुन से अच्छे से साफ करना चाहिए बच्चे को धैरिय पूर्वक खाना खिलाना चाहिए और अनावश्यक बाहरी आहार नहीं देना चाहिए यदि बच्चा बीमार है और उसे भूख नहीं लग रही है तो उसे बार-बार थोड़ी-थोड़ी मात्रा में उसका मनपसंद खाना देना चाहिए और स्तनपान जारी रखना चाहिए ध्यान रहे दिदी खाना खाने से इंकार करना कुपोशन की ओर पहला कदम है अगर इस सि करती में सुधार ना हो तो तुरंत आशा, A&M या डॉक्टर से संपर करना चाहिए तो दीदी पूरा कहार के बारे में आज आपने कौन-कौन सी मुख्य बाते सीखी छे मा पूरा होते ही बच्चे को पूरा कहार देना शुरू करना चाहिए और साथी साथ कम से कम दो किलाना चाहिए बहुत अच्छा दीदी आप लोगोंने सभी बातों को बहुत अच्चे से समझा आशा करती हूँ कि आप सभी इन बातों को पालन करके अपने तथा अपने आसपास के बच्चों को भी स्वस्थ रहने में मदद करेंगी इन बातों को हम अपने आसपास की दीओं को भी जरूर बताएंगे धन्यवाद दीओ सभी दीओं को धन्यवाद